Hi guys, this is Vineet here, welcome to my channel. So इससे पहले मैं RRB PO mains के लिए कॉन्स का स्ट्रैटेजी लेके आ चुका हूँ और जीए का भी स्ट्रैटेजी लेके आ चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दूँगा, वो भी आपको, उससे भी आपको हेल्प मिलेगा। सो, अभी रीजनिंग का अगर डिस्कस करें हम तो एग्ज़ाम आपको पता है टेंथ सितंबर को है, मेंस ऑलरेडी डेट्स तो आ चुके हैं प्री और मेंस के। RRB PO mains ten सितंबर को एंड सेक्शनल कट ऑफ अगर मैं बोलूँ तो आप देख सकते हो 40 में 18.5 for general and EWS and for other categories 16 out of 40 था। तो ये आपको आई थिंक पता ही होगा कि 40 क्वेश्चंस रहते हैं and each question is of 1.25 marks, ठीक है। तो टोटल 50 मार्क्स के होते हैं। तो ये 40 में से दिया हुआ है, आपको समझिए अगर 20 आया तो 20 इंटू वन पॉइंट टू फाइव हो जाएगा एंड आउट ऑफ 50 वो स्कोर होगा, ठीक है। सो आप देख सकते हैं कि cut off, sectional cut off ज़्यादा है। मैंने कॉन्ट्स का आपको दिखाया था, कॉन्ट्स का कट ऑफ था 8.5, तो आप देख सकते हैं 10 मार्क का अंतर है। तो ये डिफरेंस से क्या पता चल रहा है, ये अंतर से ये पता चल रहा है कि रीजनिंग जो है मेंस में जो रीजनिंग आता है RRB PO का वो कंपेरेटिवली, कंपेरेटिवली ईजियर होता है, ठीक है। एंड एक्चुअली में सही में ईजियर होता है। मैंने भी तीस, थर्टी वन अटेम्प्ट कर दिया था आई थिंक 40 में, ठीक है। सो 14.5 2021 में था और 11.5 थोड़ा सा लेवल ऊपर नीचे होता है बट लगभग यही रेंज में रहता है। तो आपको समझ में आएगा इससे कि इतना हार्ड भी नहीं आता है। तो अगर मैं previous year analysis की बात करूँ तो पजल्स और सिटिंग अरेंजमेंट के 16 क्वेश्चन थे और सबके सब डुएबल थे, एक ही वेरिएबल वाले क्वेश्चंस थे। तो इधर इसके लिए मैंने लिख दिया है। डेजिग्नेशन बेस्ड पजल था एक और उसमें एक वेरिएबल था, 5 क्वेश्चन थे। पैरेलल रो सिटिंग अरेंजमेंट थे, 10 लोग थे और एक वेरिएबल था जिसमें फ्रूट था, सबके पास एक एक फ्रूट है। डे बेस्ड पजल था और एक वेरिएबल था उसमें, वो भी 5 क्वेश्चन थे। और एक फ्लोर बेस्ड, जैसे आपने देखा होगा मॉक्स में एक दे देते हैं 3-4 लाइन का क्वेश्चन, 3 लाइन का, वो वैसे था, ठीक है। सो अगर मैं बोलूँ तो आपको 1 वेरिएबल वाला ठीक से देखना है, 1 या मैक्स 2, ठीक है। तो 1 वेरिएबल वाले क्वेश्चंस काफ़ी आए थे ऑलमोस्ट सब, ठीक है। एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं था जो बिना वेरिएबल के नहीं था, मतलब प्री में जैसे होता है वैसे क्वेश्चंस नहीं थे ऑब्वियसली, ठीक है। सो वेरिएबल वाले थे। अब ये मैंने जो रेड बॉक्स बनाया है, मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि ये जो है, ये सब जो चीज़ है ये प्री में पूछा जाता है और ये आप मानोगे नहीं, ये मेंस में भी आता है, हर साल आता है, ठीक है। सो आपको इतना स्कोर तो करना ही है। और ये जो था 13, ये जो 13 नंबर है, 13 मार्क्स है, ये इसमें आपको हंड्रेड परसेंट फुल स्कोर करना है, ठीक है। एंड ये काफ़ी इजी था, बहुत इजी आता है। सिलॉग में बस एक चार में से आई थिंक एक क्वेश्चन वैसा था जिसमें पूछा था विच डजेंट फॉलो, तो ये आपने देखा होगा, अभी हमने लाइव मॉक भी RRB PO का दिया था, उसमें भी ऐसा एक क्वेश्चन था। तो ये प्री वाले सिलेबस का है, तो ये तो आपको फुल स्कोर करना है। एक और लेवल भी ऐसा नहीं था कि बहुत हार्ड था या कुछ, ठीक है, ईजी था। डायरेक्शन सेंस भी तीन चार लाइन का ही था, वो भी बन गया था। नंबर बेस्ड क्वेश्चन था, असेंडिंग डिसेंडिंग पूछ करके बोला था करने के लिए, बट ईजी था, ज़्यादा कुछ नहीं था उसमें। मशीन इनपुट आउटपुट पाँच नंबर का था, ठीक है, ये भी डुएबल था। मैं कंपेयर कंपैरिजन करूँ अगर S B I I B P S P O से, तो ये काफ़ी ईजी था, ठीक है। मैं आपको दिखाऊंगा ये आगे कि क्या है, कैसा था मशीन इनपुट आउटपुट आगे के स्लाइड में। एंड क्रिटिकल रीजनिंग छः मार्क का था, कंक्लूजन बेस्ड, इन्फ्रेंस बेस्ड जो आते हैं क्वेश्चंस आपने देखे होंगे। तो ये मैंने अटैम्प्ट नहीं किए थे क्योंकि इसमें गलत होने का चांस ज़्यादा होता है, तो मैंने रिस्क नहीं लिया। तो लगभग ये क्वेश्चन ही थे, यही थे ऑलमोस्ट चालीस क्वेश्चन जो थे प्रीवियस ईयर एनालिसिस जो मैं बता रहा हूँ आपको। तो आपको तेरह नंबर, तो ये जो बारह तेरह नंबर के ये जो आते हैं, ये तो आपको दस से बारह तेरह जो भी आए ये आपको फुल स्कोर करना है। बाकी फिर आपको पजल्स बनाने हैं, पजल्स भी सब बनाने लायक थे, ठीक है। सो इसके लिए मैंने डाले नहीं है क्योंकि आपको मिल जाएंगे वो यूट्यूब पे या गूगल पे आप सर्च करोगे तो आपको मिल जाएंगे, और ईजी थे, इसके लिए मैंने डाले नहीं है। बट आप मशीन इनपुट आउटपुट देखो, ये क्वेश्चन था मशीन इनपुट आउटपुट में, ये इनपुट था और फिर इसके लिए आपको क्वेश्चंस पूछे थे स्टेप वाइज, आपको स्टेप बनाने पड़ेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हो इसमें क्या हो रहा है, नंबर्स है, ठीक है, एंड कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं। तो आप देख सकते हो सबसे छोटा नंबर जो है, लोएस्ट नंबर है ये, ये पहले इधर लिखा है स्टेप वन में, फिर बाकी सब वैसे ही लिखा है। और एंड में आप देख सकते हो इसमें चार लेटर है, इसमें चार तीन सात लेटर्स है, पांच लेटर्स है, इसमें आठ लेटर्स है, तो पाँच और ये तीन तीन छः लेटर्स, तो ये लास्ट में आया है। तो क्या हो रहा है, सबसे लोएस्ट नंबर, लोएस्ट जो नंबर है वो फर्स्ट पे आ गया है, और जो लेटर्स जिसमें सबसे ज़्यादा है वो लास्ट में गया है पहले स्टेप में। सेकंड स्टेप में क्या हुआ है अब देखते हैं। सेकंड स्टेप में फिर जो सबसे ज़्यादा वाला नंबर है वो पहले आ गया है, ठीक है, जैसे जस्टिफाई ये सेवन लेटर्स वाला है, और लास्ट में ये चला गया है, मतलब इसके बाद जो सबसे लोएस्ट नंबर है तो वो ऐसे चला गया, तो मिल गया, डिकोड हो गया ये, ठीक है। तो ये काफ़ी इजी था, ये एकदम डुएबल था। अब आपको क्या करना है, आप शॉर्ट में कैसे इसको शॉर्ट वे में कैसे कर सकते हो, इसको शॉर्ट वे में भी करने का तरीका होता है। अब देखिए जैसे आपने स्टेप टू तक इतना लिख लिया, स्टेप टू तक, तो आपने अगर इतना लिख लिया है तो आप क्या कीजिए, अब देखिए ये जस्टिफाई, ये फोर्टी थ्री, ये सब रिपीट, अब मतलब रिपीट होता जाएगा, इसका लॉजिक आपको पता चल गया। तो आप इसको, इसको ए मान लीजिए और ऐसे लिख दीजिए, इसको बी मान लीजिए, ठीक है। तो आप अभी नेक्स्ट थर्ड में क्या लिखोगे, थर्ड में आप क्या ऐसे लिख लो फिफ्टी सिक्स ए और फिर ट्वेंटी एट भी इधर हो चुका था, तो एक्चुअली इसको ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, इसको सी मान लीजिए, इसको डी मान लीजिए। तो ये क्या हो जाएगा, ये जस्टिफाई इज सी, ठीक है, ट्वेंटी एट इज ए, सिक्सटी नाइन तो अभी यूज़ नहीं हुआ है तो उसको वैसे ही लिख दीजिएगा, और कॉन्फ्लिक्ट इधर है तो लास्ट में जो भी है, जो भी है बी। तो आप ऐसे लिखिएगा ना तो एंड में बहुत छोटा बन जाएगा और आपको पता है सी का मतलब क्या है, ए का मतलब क्या है, बी का मतलब क्या है। तो ये एक तरीका है करने का, मैं ऐसे करता हूँ तो फास्ट हो, फास्टर हो जाता है इससे मे-, मेरा। सो देख सकते हैं आप, ये मशीन इनपुट आउटपुट आया था जो कि काफ़ी ईजी है और ऐसे ही टाइप के आते हैं, ठीक है। तो इधर भी पाँच मार्क्स बिल्कुल मिलने चाहिए आपको, जो पाँच मार्क्स है वो बिल्कुल मिलने चाहिए, ठीक है। आगे मैं स्ट्रैटेजी और सोर्सेज आपको बताता हूँ। सो, पहला तो यही बोलूँगा मैं, आप please make sure that your prelims portion is covered properly, क्योंकि ये जो दस से बारह क्वेश्चन मैंने आपको तेरह क्वेश्चंस दिखाए previous year analysis में, वो प्री का ही सिलेबस का था, ठीक है, वो प्री सिलेबस का ही था। तो अगर आपका प्री अच्छे से हो गया है तो आप सेक्शनल कट ऑफ और ये सब आराम से क्लियर कर दोगे, तेरह क्वेश्चन आपके आराम से बन जाएंगे, फिर आपको ज़्यादा कुछ नहीं बनाना है और पजल आपका बन ही जाएगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना बने एक वेरिएबल वाले, ठीक है। तो ये आपका अगर हो गया है अच्छे से तो आपको क्या करना है, आप एवरी डे, आपको एवरी डे ये पजल्स प्रैक्टिस करने हैं, सीटिंग अरेंजमेंट प्रैक्टिस करने हैं विथ वेरिएबल्स। मेंस के लिए अगर कर रहे हो तो विथ वेरिएबल्स करने हैं, ठीक है, जिसमें एटलीस्ट एक वेरिएबल तो रहे, तो ये आपको मिल जाएंगे। मेंस के जो रहेंगे वो एक दो वेरिएबल तो एक वेरिएबल तो रहेंगे ही उसमें। और आपको ये चीज़ भी करना है, मशीन इनपुट आउटपुट, ये जो चीज़ है ये भी आपको एवरीडे प्रैक्टिस करना है। अब कहाँ से करोगे मैं आपको सोर्सेज बता दूंगा। तो ये सेकंड स्टेप के बाद आप वाई टी की playlist, मैंने Oliveboard ही बस फॉलो किया था, ठीक है, निकिता मैम है एंड राधे सर थे, ठीक है। तो मैं लिंक्स जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चेक कर लेना लिंक्स, वो आप प्रैक्टिस कर लेना अच्छे से, आपको कॉन्फिडेंस आएगा उससे। उसके बाद गाइडली बंडल है आपके पास, अगर, अगर है तो आप उससे प्रैक्टिस कीजिएगा, अदरवाइज प्रैक्टिस को इस सेक्शन में भी आप जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं गाइडली से। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, ये फ्री है, बट आपको थोड़ा स्क्रॉल करके ढूंढना पड़ेगा इसमें, ठीक है। ये दिखाने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि 20 लगभग मशीन इनपुट आउटपुट पजल्स मिला के 20 क्वेश्चंस थे, ठीक है। तो आपको ये एवरीडे इसी के लिए प्रैक्टिस करना है, सो दैट आप 20 और तेरह 30 प्लस तो स्कोर कर ही लो 40 में, ठीक है। जैसे मैंने 31 कर लिया था, आप भी 30 प्लस कर ही लो। बाकी फिर जो टाइम बचेगा उतने में आप क्रिटिकल अगर आपने प्रैक्टिस किया है तो आप कर सकते हो, आप कॉन्फिडेंट हो क्रिटिकल में तो आप करो, अदरवाइज आप स्किप करो। बहुत ईजी वाले भी इसमें आते हैं तो आप वो देख लेना एक दो, तो वो आप थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लोगे मॉक्स और ये सबसे और वीडियो देख के, तो आपको आने लगेगा थोड़ा थोड़ा क्रिटिकल। बट सब आए ये ज़रूरी नहीं है, क्योंकि क्रिटिकल में रिस्क काफ़ी होता है, ठीक है। सो ये समझ गए आप 20 क्वेश्चंस और 10 से 12, तो 30 प्लस तो आपका ऐसे स्कोर हो जाएगा अगर आप इतना एवरीडे प्रैक्टिस कर लोगे तो। तो मैं आपको गाइडली वाला चीज़ दिखा देता हूँ, प्रैक्टिस क्विज का जो सेक्शन है। तो आप देख सकते हो, आप स्टडी मटेरियल्स में जाओगे तो इसमें प्रैक्टिस क्विज का ये आता है, तो आप इस पर क्लिक कर देना स्टडी मटेरियल्स में प्रैक्टिस क्विज पे, तो ये खुल जाएगा आपका। तो इसमें आप रीजनिंग एबिलिटी में जा सकते हो या ऑल पे भी जाके देख सकते हो, आपको स्क्रॉल करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो S B I clerk and R R B P O mains bundle P D F course day one, S B I clerk ये वाला, तो आपको ऐसे ऐसे मिल जाएंगे, ये इंग्लिश का, ये रीजनिंग कॉन्ट्स का, ये रीजनिंग का है। तो आप ऐसे सर्च करोगे तो आपको और भी मिलेंगे रीजनिंग के। अभी इधर भी देखिए R R B I B P S clerk, R R B clerk mains reasoning bundle, तो आप ऐसे सर्च नीचे करते जाओगे तो आपको मिलेंगे। आप डायरेक्ट रीजनिंग पे भी जाके देख सकते हो। इसमें भी आपको क्विज, ये सब क्विज फॉर्मेट है, बट प्रैक्टिस के लिए अच्छा है, तो आप इधर से प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। इधर स्क्रॉल करते जाइएगा लोड मोर करके, तो आपको मिलेंगे। जिनके पास बंडल है उनके पास उन, उन, उनको ईजी पड़ता है ये करने में, क्योंकि डायरेक्टली डे वाइज रहता है, और इसमें थोड़ा आपको स्क्रॉल करना पड़ेगा, बस यही एक तकलीफ़ है, बट क्वेश्चंस अच्छे हैं। So I go back to the slides. So I hope आपको समझ में आ गया होगा पूरा ठीक से कि आपको कैसे कौन से क्वेश्चंस एवरी डे करने हैं मेंस के लिए। सो प्री आपका अच्छे से हो जाना चाहिए। तो सिलॉग इनइक्वालिटी, ये जो क्वेश्चंस है, ये जो क्वेश्चंस है sylloge, inequality, direction sense, number based, ये आपके अच्छे से आराम से बन जाए। मशीन इनपुट आउटपुट फिर मैंने जो आपको बताया, और पजल्स का सिटिंग अरेंजमेंट, ये आपको एवरीडे प्रैक्टिस करना है तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। और मशीन इनपुट आउटपुट ईजी आता है तो आपको टेंशन नहीं लेना है। लॉजिक ऐसा बहुत अब्जर्ड लॉजिक नहीं आएगा, आप बना, बना लोगे ऐसा ही लॉजिक आएगा। तो ये एवरीडे प्रैक्टिस कीजिए जिससे आपका कॉन्फिडेंस हाई हो जाए, और आप, आपको करना ही है 30 प्लस स्कोर, वैसा आता है RRB PO mains में रीजनिंग, ठीक है। So that's it from my side. अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना मेरा channel, so that you don't miss out on any such strategies from my side. And keep preparing. कुछ डाउट होगा तो आप कमेंट्स में पूछ लेना। Thank you.